तो फ्रेंट्स इस पाइन को मैंने साथ महीने पहले नर्सरी से पर्चीस किया था इसका जो नाम है वो है चाइनीज ब्लैक पाइन और ये मेरे पास नहीं था और ये बॉंजाय बनाने के लिए बहुत जादा सूटबल प्लांट्स है और ये एक बहुत अच्छा मटीरियल है जो मुझे 180 रूपीस का मिला मैंने कुछ एक महीने पहले इसकी थोड़ी बात पूरिंग की थी और जो मैंने इसमें न्यू शूट्स देखी कि नई ग्रोद आ रही है पूरिंग के बाद तो फिर मैंने डिसाइड़ कि इसकी अब रिबॉर्टिंग की जाए सबसे पहले प्लान को पॉट से अलग करके बाहर निकाल लेना है ठीक है फिर उसके बाद आपको उसकी रूट बॉल को चेक करना है देखना है और यह जो बारिश का बैक्राउंड आपको म्यूजिक लग रहा हूगा वो म्यूजिक नहीं है आट डेली में संडे और पूरे दिन बारिश हो रही है तो जैसा आप देख रहों कि इसकी यह ब्रांच काफी लगी लग रही है और एक पीछे वाली जो ब्रांच है वो भी काफी लगी लग रही है तो इन दोनों को मैं वाइरिंग करके शेप देता हूँ इसको अच्छे से आपजर्व करने के बाद मैंने स्लांटिंग स्टाइल फाइनल किया है मैं इसकी स्लांटिंग स्टाइल में इसकी ट्रेनिंग करूँगा और यह मेरे पास है भी नहीं तो यह अच्छा लग गया रूड पाउल को और पॉट को एक चीज से बान दें ताकि यह हिले ना देगें फिर आप इसके अंदर जब अच्छे से मट्टी को सेट करोगे न वो अच्छी तरह से जम जाएगा तो मिट्टी जो है इसमें बहुत अच्छी तरह से सेट होगा आपको प्लांट हिलेगा न मेरा जो बांजाय है वो रेड़ी हो चुका है मैं इसको भर के पानी दोगा मैं इसको अच्छे से रैप कर दिया ताकि जो इसकी एक यूंडिटी है वो बरकरा रहे और अगर आपको वीडियो में कुछ थोड़ा सा भी सीखने को मिला होया और आपको वीडियो अच्छी झाल झाल